हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Unacademy पे। मैं Deepak Kumar Singh and my dear future IAS officers, today we are going to discuss the Anglo Afghan relation. ठीक है, तो I hope आपको इससे जो सुबह वाली क्लास थी वो समझ में आई होगी। तो आज हम anglo afghan रिलेशन के बारे में डिस्कस करने वाले हैं और हर एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट पे, ठीक है, आज के इस session में डिस्कशन होंगे। चलिए भाई ज्वाइन कर लें बाकी सब बच्चे। तो देखेंगे बच्चों यहाँ पे सबसे पहले Unacademy पे आपको बाइलिंगुअल बैच जो है वो भी ऑफर होता है by the top educators. October extension offer यहाँ पे चल रहा है, ठीक है, जहाँ पे आप तीन मंथ का एक्सटेंशन करा सकते हो। इसके अलावा स्पेशल सरप्राइज है, लाइक आप नाइन मंथ का कोर्स भी ले सकते हो जो ट्वेंटी फोर अक्टूबर तक वैलिड होगा और जस्ट फोर्टी फाइव थाउजेंड में, केवल पैंतालीस हज़ार में आपको ये मिलता है। कोड यूज करना होगा आपको उसके लिए DEEPAK1। इसके अलावा don't let CSAT block your selection for UPSC, ठीक है, तो सी सैट भी यहाँ पे आपको अवेलेबल होता है, DEEPAK1 कोड यूज करके आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक। इसके अलावा UCSC like Unacademy civil services championship फिर से वापस आ गया है, ठीक है, जो कि होगा इस बार तेरह नवंबर को सुबह ग्यारह बजे सिक्सटी मिनट में फिफ्टी एम सी क्यू करने और बहुत सारे प्राइजेस आपको यहाँ पे अवेल किए जाएंगे, दिए जाएंगे, ठीक है, आपकी रैंक के हिसाब से। और उसके अलावा देखेंगे बच्चों, nothing can stop you from chasing your UPSC CSE dream. अगर आप सच में UPSC CSE करना चाहते हो, एक साथ पे नहीं कर पा रहे हो, तो इजी मंथली, ठीक है, इंस्टॉलमेंट यहाँ पे आपके लिए अवेलेबल है, जो कि आप इस नंबर पे कॉल करके भी, ठीक है, अपनी पूरी फ़ी को ईएमआई में कन्वर्ट करा सकते हो। Unacademy अल्ट्रा कॉम्बैट यहाँ पे अवेलेबल है, ठीक है, तो इस बार आप सभी को सैटरडे को अल्ट्रा कॉम्बैट देना है, इस बार संडे को नहीं है, सैटरडे को है सुबह ग्यारह बजे, तो आप सभी को पार्टिसिपेट करना है, ढेरों इनाम है इसमें, ठीक है, आपकी धनतेरस अच्छे से मनेगा इससे। UPSC CSE टेस्ट सीरीज आपकी ऑप्शनल और मेंस की टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल है। इसके अलावा आप मुझसे जुड़ने के लिए आप ये टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पे आप DEEPAK1 UPSC सर्च करेंगे तो आपको टेलीग्राम पे मिलेगा, ठीक है। हाँ, तो बताएं भाई, आवाज़ आ रही है? किसी प्रकार की कोई समस्या तो नहीं? एक सेकेंड भाई, session को लाइक कर दो। चलो, क्या शर्माते हो लाइक करने में भी, हाँ। <laughs> इंडियन सोसाइटी के बारे में कुछ बताएं। Indian society by Deepak Kumar Singh search करो, सब मिलेगा, ठीक है, सारा मेंस का पेपर आपसे उससे हो जाएगा। क्लियर जी? चलिए फिर स्टार्ट करते हैं टॉपिक। आज अफगान के बारे में बात करेंगे कि आखिर कैसे anglo afghan युद्ध हुआ और उसके पीछे क्या-क्या डेवलपमेंट थे जो उस समय होते हैं, उनके बारे में एक एक करके देखेंगे। चलिए जी, तो देखेंगे यहाँ पे सबसे पहले आपको अवेलेबल होगा कि anglo afghan रिलेशनशिप में सबसे पहले ये जो चेंजेस आते हैं या जो शुरुआत होती है ऑकलैंड के आने के बाद होती है। तो लॉर्ड ऑकलैंड बनते हैं भारत के गवर्नर जनरल, ठीक है, 1836 में। तो लॉर्ड ऑकलैंड की फॉरवर्ड पॉलिसी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, फॉरवर्ड पॉलिसी बहुत इंपॉर्टेंट है और इसमें से हम आज बहुत सारी पॉलिसी को देखने वाले हैं। लेकिन स्टोरी शुरू करने से पहले या पीपीटी पढ़ने से पहले आप इतना जान लें कि अफगानिस्तान भारत के नॉर्थ वेस्ट इलाके का वो एक प्रोविंस था उस समय, ठीक है, मतलब भारत के इलाके जो थे वो प्रेजेंट डे पाकिस्तान तक थे, थोड़ा सा अफगानिस्तान का भी इलाका था, उसके आगे आपका अफगानिस्तान का पूरा इलाका पड़ता था, जहां पे रशियन इन्फ्लुएंस लगातार बढ़ रहे थे, ठीक है। अफगानिस्तान को as a buffer state use करने की कवायद शुरू हुई और बहुत से गवर्नर जनरल इसमें अपनी अपनी कुछ ना कुछ अपना कुछ कंट्रीब्यूशन देते गए। शुरुआत जो होती है वो ऑकलैंड की, ऑकलैंड के टाइम से बहुत अच्छे से स्टार्ट होता है। तो ऑकलैंड के टाइम से ही हम लोग इसको कनेक्ट करेंगे और ऑकलैंड से लेकर मैं आपको कर्जन तक पढ़ाऊंगा। तो ऑकलैंड से लेकर कर्जन तक जो भी गवर्नर जनरल था उसकी कौन सी पॉलिसीज थी, उसको हम कैसे एमसीक्यू आएगा तो उसको टैकल करेंगे। हर चीज पे आज के इस session में डिस्कशन होगा, ठीक है जी। हाँ हाँ, पीडीएफ अभी मिल जाएगा, मैंने आज नहीं दिया क्योंकि ये दोनों session हो जाए तब मैं पीडीएफ देता हूँ। I am good बेटा, I am good. आप सब कैसे हैं? बढ़िया, लाजवाब। चलो हाँ हाँ बेटा, सोसाइटी देखोगे तो आपका पे, सेकंड पेपर आपका जो सोसाइटी का है ना उसका आधा पार्ट हो जाएगा, चलो आधे से ज़्यादा सेवेंटी परसेंट। तो लॉर्ड ऑकलैंड आते हैं इंडिया में और उस समय इंडिया में इनके आने के बाद में 1836 का वो टाइम पीरियड है। This implied that this implied that the company government in India itself had to take initiative to protect the boundary of British India, ठीक है, from a probable Russian attack. मतलब फॉरवर्ड पॉलिसी क्या था बेटा? फॉरवर्ड पॉलिसी लॉर्ड ऑकलैंड ने जो एडवोकेट की थी, इसका मतलब बस यही था कि company government in India itself had to take initiative to protect the boundary of British India, ठीक है। अगर मान लीजिए फॉर एग्जांपल ये उस समय, ठीक है, फॉर एग्जांपल अगर मान लें आप ये उस समय ब्रिटिश इंडिया की बाउंड्री थी, ठीक है जी, तो इस ब्रिटिश इंडिया की बाउंड्री को सेव करने के लिए या इस ब्रिटिश इंडिया की बाउंड्री को प्रोटेक्ट करने के लिए किससे बेटा, प्रोबेबल रशियन अटैक, जो कि लगातार सुनने में आ रहा था, ऐसे र्यूमर्स भी थे और कई बार रशिया ने, फ्रेंच ने और रशियंस ने मिलकर अलायंस भी किया था कि हम इंडिया की ओर मूव करें, ठीक है। तो उस समय इंडियन बाउंड्री को बचाने के लिए बहुत जरूरी था कि हम अपनी बाउंड्री को सिक्योर करें और सबसे पहला जो खतरा था वो अफगानिस्तान की तरफ से हो रहा था। तो इसी ऑब्जेक्टिव के कारण, इसी फॉरवर्ड पॉलिसी के कारण, this objective was to achieved either through treaties, ठीक है, या तो हम अपनी बाउंड्री को सेव करने के लिए पड़ोसी देशों के साथ ट्रीटी करें, या तो अगर कभी ट्रीटी से बात न बने तो हम उन्हें एनेक्स करें। देख रहे हो, कैसे पॉलिसी चेंज हो रही है? पहली पॉलिसी है कि हम संधि करेंगे, ट्रीटी करेंगे, पर्टिकुलर एरिया को हम क्या करेंगे, संधि करके मतलब पहले मनाएंगे कि भैया आ जाओ और रसिया से हमारे जो इन्वेजन हो रहे हैं उससे बचाओ। और सेकंड हम क्या कर सकते हैं कि एनेक्स कर सकते हैं, अगर उनसे बात नहीं बनी तो उन इलाकों को जीत लो, जैसा कि बर्मा में हुआ, जैसा कि अफगानिस्तान में होगा। क्लियर है? तो ब्रिटिश की जो पॉलिसी थी ऑकलैंड के टाइम से बिल्कुल क्लियर थी, उस पॉलिसी को हम फॉरवर्ड पॉलिसी कहते हैं। चैट बॉक्स में बताओ फॉरवर्ड पॉलिसी क्लियर हुआ? बताएं, क्लियर हुआ जी? मतलब अपनी बाउंड्री को सिक्योर करने के लिए पड़ोसी देशों के साथ में या तो मिला लो और ना मिले तो जीत लो। ओके, हाँ, आसान शब्दों में फॉरवर्ड पॉलिसी इसी को कहते हैं। फिर लॉर्ड ऑकलैंड के बाद में मतलब लॉर्ड ऑकलैंड के समय ही अगर देखेंगे तो दोस्त मोहम्मद, क्लियर है, उस समय अफगानिस्तान में आमिर थे। अब जो दोस्त मोहम्मद अफगानिस्तान के अमीर थे, ये ब्रिटिश के साथ में दोस्ती करना चाहते थे। क्लियर है, ये ब्रिटिश के साथ में फ्रेंडशिप करना चाहते थे, लेकिन इन्होंने ब्रिटिश के सामने एक कंडीशन रख दी। क्या? इन्होंने ब्रिटिश के सामने एक कंडीशन रखी कि भाई देखो हम तुमसे दोस्ती कर लेंगे, ठीक है, इसमें कौन सी बड़ी बात है, तुम हमारे ही हो, अपने ही हो, हम तुम्हारे साथ दोस्ती करने को तैयार हैं, लेकिन मेरी एक शर्त है। तो ब्रिटिश ने नहीं बोला कि ठीक है बताओ दोस्त मोहम्मद, ठीक है, क्या है तुम्हारी शर्त, तुम्हारा नाम दोस्त मोहम्मद से दोस्त मोहब्बत कर देंगे अगर आपकी शर्त अच्छी लगी। तो उन्होंने बोला देखो शर्त मेरी बस इतनी है, ठीक है, क्लियर है, हमारी शर्त बस इतनी सी है, बहुत ज्यादा नहीं है। क्लियर, हाँ, एक इतनी सी शर्त है कि भाई helping him to recover Peshawar from Sikh, बोला कि हमारी मदद कर दो कि हम मैं पेशावर को सिख से वापस ले लूं। लो <laughs> ब्रिटिश धर्म संकट में, इनकी बात न मानी तो दोस्ती नहीं हो पाएगी, मोहम्मद कभी मोहब्बत में नहीं बदल पाएंगे, और अगर इनकी बात मान ली तो इंडिया में ऐसा तहलका मचेगा, क्योंकि उस समय सेकंड पावरफुल आर्मी ब्रिटिश के बाद में अगर कोई थी तो सिख रेजिमेंट थी। अब ये सिख के साथ अपना बना बनाया रिश्ता खराब नहीं कर सकते नए रिश्ते के लिए, इसलिए इन्होंने कहा कि ठीक है यार, पुराना रिश्ता जो है ओल्ड इज गोल्ड, ठीक है, नया रिश्ता नहीं बनाएंगे, चलेगा। ब्रिटिश ने इस कंडीशन को मानने से मना कर दिया, मतलब रिजेक्ट कर दिया। अब ब्रिटिश ने रिजेक्ट कर दिया, लेकिन दोस्त मोहम्मद ने बोला कि भाई देखो इन्होंने तो मना कर दिया है, लेकिन इस इलाके को मैं लेके रहूंगा, इसके लिए ये रसिया और पर्सिया के पास चले गए। अब जब ये रसिया और पर्सिया के पास चले गए तो रसिया और पर्सिया बोला अरे बस इतनी सी बात है, ठंड रख दोस्त, बेटा दोस्त, अब मेरी तो हो गई है आपसे दोस्ती, अब हम जीतेंगे पेशावर। अब जैसे ही ये रसिया और पर्सिया के पास में गए, मतलब ईरान, ठीक है, और रूस और ईरान, इनके पास में गए, ब्रिटिश का अलार्म बजा। ब्रिटिश ने बोला हमने सब बर्दाश्त किया लेकिन तुम हमारे दुश्मनों के पास गए, ये हमसे बर्दाश्त ना होगा। कहानी ने यहां पे एक अजीब सा मोड़ लिया। मोड़ ये लिया कि ब्रिटिश ने अब रंजीत सिंह शाह शुजा और ब्रिटिश के साथ में संधि की। मतलब ब्रिटिश ने दो लोगों के साथ संधि की, शाह शुजा और रंजीत सिंह। तीसरा पार्टी खुद ब्रिटिश था। इसमें शाह शुजा जिसको 1809 में ही अफगानिस्तान की गद्दी से भगा दिया गया था, यह दोबारा अफगानिस्तान की उस गद्दी पर बैठना चाहता था। रंजीत सिंह जो थे इनको बताया गया कि आपसे पेशावर छीनने का बोल रहा था, आप तो मेरे पुराने दोस्त हैं, इसलिए मैंने उनकी बात को रिजेक्ट कर दिया। Only for you Maharaj, only for you. महाराज ने बोला अच्छा, अरे तुम कब से इतने साफ दिल के हो गए? बोले ऑकलैंड बस हो गए साहब। बोले ठीक है चलो मान जाते तुम्हारी बात। तो एक ट्रिपार्टाइट ट्रीटी बनी 1838 में, जिसे हम हिंदी में कहते हैं त्रिपक्षीय संधि। इस संधि में क्या हुआ, इसके चार पार्ट हैं। सबसे पहला जो पॉइंट है वो कहता है कि Shah Shuja be enthroned with the armed help of the Sikh, मतलब शाह शुजा को राजगद्दी पे बैठाएंगे अफगानिस्तान की। इनको हेल्प कौन करेगा? शाह शुजा बोला हमारे पास तो आर्मी नहीं है, हम बैठ के करेंगे क्या, हमको चार दिन बाद लोग बहुत मारेंगे। तो लोगों ने बोला अच्छा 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 अच्छा, don't worry don't worry. British ने बोला तुमको आर्मी जो है ना हथियार के साथ प्रोवाइड करेंगे कौन? सिख। तो सिख को शाह शुजा को सुरक्षा देनी थी। शाह शुजा राजगद्दी पे बैठेंगे। अब ब्रिटिश पीछे रह के जिंगलिंग द मनी बैग, और पैसे से भरा बैग जो अफगानिस्तान से मिलेगा भाई साहब वो लेके पीछे से निकल लेगा। ये थी ब्रिटिश की प्लानिंग। ये था पह, पहला उस प्रोविजन ट्रिपार्टाइट स्ट्रगल का। सेकंड क्या था, Shah Shuja conduct foreign affairs with the advice of the Sikh and British. और शाह शुजा अगर वहां के राजा बन जाते हैं, मतलब आ, आ, क्या कहते हैं रूलर, तो आगे चल के अपना फॉरेन अफेयर्स की किससे दोस्ती रखनी है और किससे दुश्मनी, ये वो पहले पूछेंगे सिख से और ब्रिटिश से, फिर जाकर अपना एक्ट लेंगे। शाह शुजा ने बोला हमें ये भी मंजूर है, बोले ठीक है। Shah Shuja give up his sovereign right over Amir of Sindh in return for a large sum of money, ठीक है। और ये जो सिंध के आमिर के ऊपर इनका अधिकार था वो छोड़ दो। ब्रिटिश ने बीच में जुगाड़ बना लिया था, इनसे छोड़कर आमिरों से पैसा ले लेंगे, उसी पैसे से युद्ध लड़ेंगे। बहुत अच्छी प्लानिंग थी। ये बहुत चालाक थे बेटा, ये ये जेब में पैसे नहीं रखते थे।
ये अगर कहीं जाते थे ना तो उन्हीं के घर में उन्हीं से समोसे मंगा के खा लेते थे, ये ऐसे थे। अगर ये युद्ध भी करेंगे ना तो मान लो युद्ध हो रहा है अफगानिस्तान के साथ, अब अफगानिस्तान में इनको बैठाएंगे, त्रिपार्टाइट स्ट्रगल है, तभी एक ब्रिटिश का आदमी धीरे से पहुंचा सिंध, बोला आमिर आमिर सुन रहे हो चिचा? तो बोले हाँ बताओ बेटा, ये है देखो चचा सुनो मेरी बात, हम जा रहे हैं अफगानिस्तान में लड़ने, और अफगानिस्तान में लड़ने जा रहे हैं, और शाह शुजा जब वहां का राजा बनेगा तो हमने उससे बोल दिया है आमिरों को छोड़ देना, उनको इंडिपेंडेंट रहने देना। आमिर ने बोला, चचा ने बोला अरे बहुत अच्छी बात है यार, तुम तो हमारे बारे में इतना सोच रहे हो, तुम फिर तो सोचोगे नहीं। तो बोले अरे चचा हमारी बात की, हमारे मन की बात जान गए। बोले हाँ क्या चाहिए बेटा बताओ। बोले बहुत सारा पैसा, वादा हो गया, पैसे का यूज होगा युद्ध में। क्लियर है जी हाँ। अब कहानी यहां से शुरू होती है। कहानी शुरू होती है Shah Shuja recognise the Sikh ruler Maharaja Ranjit Singh claim over the Afghanistan, ठीक है, territories on the right bank of the river Indus. और जब ये शहंशाह बन जाएंगे तो सिंधु नदी के राइट बैंक पे, ठीक है, दाहिने साइड में जितना भी क्षेत्र था सिखों का उसके ऊपर रंजीत सिंह का ही क्लेम रहने देंगे, वहां पे शाह शुजा हस्तक्षेप नहीं करेंगे। क्या बात है, मतलब सिख और ब्रिटिश ने मिल से मिल के इनसे अपनी ट्रीटी करवा ली। शाह शुजा बनने वाले थे बलि के बकरे। आइए देखेंगे स्टोरी में आगे चल के, लेकिन क्या मुझे आप बताएं ये चार पॉइंट क्लियर हुआ? अब अगर आपसे कभी क्वेश्चन आता है, चाहे वो मेंस में आ जाए चाहे प्रीलिम्स में आ जाए, आप इसको लिख सकते हो ट्रिपार्टाइट स्ट्रगल में। अब अगर ये पहला पॉइंट देखो, ठीक है, तो पहले पॉइंट में दिख रहा है, हम इसको कह सकते हैं Sikh provide the security and British, clear है, हाँ, British use the wealth of the Afghanistan, इसी के दिमाग में था, जी हाँ। फिर सेकंड आप देखिए यहाँ पर चारों पॉइंट आपके हर एक मीनिंग लेके चलते हैं, मतलब इन सभी पॉइंटों का अपने आप में एक मीनिंग है, एक अर्थ है, ये आपको मालूम होना चाहिए, तभी तो मजा आएगा, ठीक है जी हाँ। तो कहानी में ये आया ट्रिपार्टाइट स्ट्रगल। अब मैं एक बार फिर से आपको कनेक्ट करूं, ठीक है, आ, आपका आ, क्या कहते हैं लॉर्ड ऑकलैंड थे, ठीक है, एक सेकेंड, ठीक है, लॉर्ड ऑकलैंड, इनकी फॉरवर्ड पॉलिसी आपको क्लियर हो गई होगी। उसी समय दोस्त मोहम्मद से दोस्ती की गई, दोस्त मोहम्मद ने दोस्ती नहीं गद्दारी कर दी, गद्दारी की तो ट्रिपार्टाइट ट्रीटी हुआ, सेना तैयार है, अब होगा अटैक, और शुरू हो गया फर्स्ट अफगान वॉर। तीनों सेनाएं निकली तो, लेकिन महाराजा रंजीत सिंह की मृत्यु हो चुकी थी। अब राजा महाराजा रंजीत सिंह की मृत्यु हो गई है, बोले अब आगे तो ब्रिटिश बोला हम अकेले चलेंगे, बोले चलो आओ। बहुत मारे गए बेटा, बहुत मारे गए, मतलब वी कांट, यू नो, तुम समझ रहे हो मैं इतना एक्सप्लेन कर देता हूँ, मेरे इमोशंस नहीं, मैं कैसे एक्सप्लेन करूं। ब्रिटिश की बहुत से, सेवा हुई, लेकिन फिर भी कुछ हद तक ब्रिटिश की तुरंत सेवा नहीं हुई थी, थोड़े दिन बाद होगी। शुरुआत में तो थोड़ा सा दमखम से गए थे, कैसे होगी मैं आपको बताता हूं। देखो यहां पे क्या हुआ, क्लियर है? यहाँ पे क्या हुआ? <laughs> अरे बेटा येलो कलर में क्या इशू है, मैं व्हाइट यूज कर देता हूँ ना बेटा, ये चलेगा ना। हाँ देखो, the British intention was establish a permanent barrier against schemes of aggression from the north west. British की पूरी प्लानिंग थी कि उत्तर पूर्व से, उत्तर पश्चिम से जो भी अटैक होगा हमारे ऊपर, उसके लिए अब अफगानिस्तान से लड़के एक बैरियर बना लो, शाह शुजा रहेगा तो हमारे तरफ पहले कोई नहीं आएगा, पहले इसका गला काटेंगे तब हमारी तरफ कोई आएगा। क्या बात है, प्लानिंग तो जबरदस्त थी, लेकिन जरूरी नहीं है कि जो हमेशा सोचा वैसा ही हो। हुआ क्या, English army entered into triumphantly in Kabul, मतलब पूरे ट्रंप के साथ में, पूरे विजय और उत्साह के साथ में इंग्लिश आर्मी काबुल में घुसती है। ढोल नगाड़े बज रहे हैं, विशाल सेना इंटर हो रही है। थोड़ा बहुत विद्रोह हुआ और ज्यादा विद्रोह हुआ नहीं, क्यों? क्योंकि बाकी जो आपको मालूम होगा कि अफगानिस्तान में ट्राइबल सोसाइटी ज्यादा रहती है, बाकी ट्राइब्स को तो घूस दे देकर शांत कर लिया गया। जब अफगानिस्तान में आर्मी घुस रही थी काबुल में, तो फिर सारे ट्राइब को इकट्ठा किया गया, सभी ट्राइब ने बोला हम नहीं आएँगे क्योंकि हमने ले रखा है घूस और हम अब, समझ रहे हो, हम्म क्लियर। अब कहां बिजी होंगे तुमको मालूम, पैसा लेके अफगानिस्तान में, you know आदमी ज्यादा पैसा कमाएगा तो क्या करेगा, एक ही काम करेगा। दोस्त मोहम्मद सरेंडर 1840, दोस्त मोहम्मद ने 1840 में सरेंडर कर दिया। बेचारे हमारे दोस्त जो थे, ठीक है, वो ब्रिटिश के दोस्त भी नहीं बने और बाद में उनको अपने आप को समर्पण करना पड़ा, सरेंडर करना पड़ा। शाह शुजा को राजगद्दी पे बैठा दिया गया। ब्रिटिश ने बस यही गलती की, क्या कि ब्रिटिश ने पता नहीं किया कि हमने जो घूस दिया था वो दिया था कि जब हम अटैक करेंगे तब तुम विद्रोह मत करना, समझ रहे हो। जब तक पैसा था तब तक कोई विद्रोह नहीं हुआ, पैसा खत्म, पैसा खत्म, सब खत्म, बर्बाद, सब खत्म। अब जब लोग होश में आए उस पैसे के उस प्रभाव से, और जब ये होश में आए तो बोले क्या हो गया? बोला अरे तुम लोग बस ऐसे ही रहो, सब गए हो, दोस्त भी गए हो, ब्रिटिश आ गए हो, और साथ में सूजा को ले आए हो। अब सूजा कहाँ है? सूजा ही तो तुम्हारा कौन है? शहंशाह। बोले अरे हमारा साथ सूजा, हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। लोगों ने किया विद्रोह, ठीक है जी हाँ, लोगों ने किया विद्रोह। जैसे ही शाह सूजा, जैसे ही बाकी ट्राइब होश में आए, बोले नहीं, Shah Shuja was unacceptable to the Afghan, हमें शाह सूजा नहीं चाहिए। जैसे जैसे ब्रिटिश वहां से जाने लगे, शाह शुजा को ब्रिटिश तो अपना पैसा लेके निकलने लगे, शाह शुजा को सिक्योरिटी कौन देने वाला था? सिख। और सिख में महाराजा रंजीत सिंह ना होने की वजह से अब सिख उस पावर में नहीं थे कि वो सिक्योरिटी दे पाए। अब मामला यहाँ पे गड़बड़ हो गया। अब शाह शुजा भी लाइक बैठा हुआ है, किधर से भागूं, ठीक है, पकड़ लिया उसको, ठीक है जी। देखो हुआ क्या, क्लियर, शाह शुजा का तो हटा ही गया, इसके अलावा ब्रिटिश के कमांडर थे, गैरिसन कमांडर काबुल में, उनकी हत्या कर दी और लटका दिया। जानते हैं आप अफगानिस्तान में कैसा होता है, लटका दिया। The British were compelled to sign a treaty. बाकी बच्चे ब्रिटिश को बंधक बना लिया, बोला बुलाओ अपने पिताजी को। बोले नहीं नहीं प्लीज पापा को मत बुलाइए। बोले नहीं नहीं बुलाओ, बच्चे नहीं स्कूल में कहते हैं बुलाओ पिताजी को बुलाओ, अभी बुला रहे तुम्हारे पापा को, नहीं नहीं पापा को मत बुलाए, बुलाओ पापा को। पापा आए, पापा से बोला गया कि देखो तुम्हारे बच्चे का ना गर्दन काट देंगे और ना तुम डायरेक्ट साइन नहीं किया ट्रीटी का। मैं बहुत ज्यादा हिंसक हो जा रहा हूँ, सॉरी। तो तुम्हारे बच्चे को एक दो झापड़ मार देंगे अगर तुमने इस चिट्ठी पे साइन नहीं किया, इस एग्रीमेंट पे साइन नहीं किया, वो लोग कर देंगे। मतलब ये जो ट्रीटी थी, ये ट्रीटी बहुत प्रेशर में साइन की थी 1841 की ब्रिटिश ने। देख रहे हो पलक झपकते जज्बात बदल गए। कल कहां तुम विजेता और आज तुम कहां हो प्रेतात्मा, ठीक है, कुछ नहीं रह गए, तुम एक आत्मा से हो गए, ठीक है, तुम हो और नहीं भी हो, पता ही नहीं चल रहा है कि कहा ना नारी बिच साड़ी है कि साड़ी बिच नारी है कि नारी है कि साड़ी है कि साड़ी है कि नारी है। ऐसी फील हो रहा है कि ब्रिटिश अफगानिस्तान में है कि अफगानिस्तान ब्रिटिश में है, अफगानिस्तान है कि ब्रिटिश है, ब्रिटिश है कि अफगानिस्तान है, कुछ नहीं क्लियर है। कंपेल्ड द ट्रीटी, किसी को पता ही नहीं है। आधा तो ब्रिट, आधा तो अफगानिस्तान का उस समय ट्राइब कह रहा हम किसके अंडर में, कोई बताओ तो यार, ब्रिटिश के अंडर में है, दोस्त मोहम्मद के अंडर में है, शाह शुजा किसके अंडर में है, कोई तो बताओ। लोग बोले कोई बात नहीं, चिल, पार्टी ऑल नाइट, अभी कंफर्म हो जाएगा, इनको पहले निपट लेने दो, ठीक है, हाँ बोले इनको निपट लेने दो, बाकी क्लियर हो जाएगा। अब क्या हुआ, हुआ क्या कि <laughs> इनको जो ट्रीटी साइन कराएगी उसमें बोला गया कि अब दोस्त मोहम्मद को रिस्टोर करो। ब्रिटिश ने बोला ओके मैं रिस्टोर करता हूं दोस्त मोहम्मद को, लेकिन इंग्लिश का जो पूरा प्लान था वो तो रह गया जो इन्होंने सोचा था, क्योंकि दोस्त मोहम्मद भी आ गए, शाह शुजा भी हट गए, और इनने जो सोचा था कुछ नहीं मिला और नुकसान भारी हुआ। ठीक है, आगे मैं बताऊंगा कितना नुकसान हुआ। फिर ब्रिटिश ने एक बार फिर दम भरा, एक 1841 में ट्रीटी हुई, फिर बोला नहीं अब तो बदला लेंगे। 1842 में ब्रिटिश चले, इन्होंने काबुल को रीऑक्यूपाई कर लिया सितंबर 1842 में। लेकिन इनको मालूम था कि पिछली बार जो हमसे गलती हुई वो इस बार नहीं होनी चाहिए, तो इन लोगों ने क्या किया, दोस्त मोहम्मद के साथ ही ट्रीटी कर लिया। Arrived a settlement with the Dost Mohammad by which the British evacuated from Kabul and recognized him as the independent ruler of Afghanistan. और फिर से जीता, बदला लिया और बोला कि अच्छा ठीक है, आज के बाद तुम स्वतंत्र शासक हो अफगानिस्तान के, हम तुम्हारा तुम्हें एक्सेप्ट करते, लेकिन तुम, तुम्हारी हमारी संधि होगी। लेकिन लल्ला मेरे दोस्त <laughs> मोहम्मद प्लीज, ठीक है, भूल मत जाना, किसी और फॉरेनर के साथ दोस्ती मत करना। मैं बस कहता हूं तुम इंडिपेंडेंट रहो, मैं तुम्हारी आजादी का तो मैं सपोर्टर हूं, मैं तो आजादी के सपोर्ट में खिलाफ में नहीं हूं, तुम रहो, लेकिन किसी और के साथ दोस्ती मत करना please, it's my humble request. दोस्त मोहम्मद कहता है अरे ठीक ठीक है यार, ठीक मान गए ना, हमको तो अच्छा नहीं लगता कोई हमारे सामने ऐसे गिड़गिड़ाए, हाँ ठीक है, आई एक्सेप्टेड, बात हो गई खत्म। अब देखो एक उसी में स्पेक्ट्रम एक बहुत अच्छा पॉइंट दिया है, जबरदस्त पॉइंट है। पॉइंट कहता है कि first Afghan war cost India one and half crore rupee. देख रहे हो, डेढ़ करोड़ रुपए खर्च हुए और बीस हजार लोग गए थे लड़ने जो वापस नहीं आए। इसीलिए बोला जाता है अफगानिस्तान को ग्रेवयार्ड, ठीक है, यस ग्रेवयार्ड है भाई साहब। यहां पे बड़ी बड़ी सल्तनतें आखिर खत्म हो गई, बीस हजार लोग वापस नहीं आ पाए, युद्ध में मारे गए और डेढ़ करोड़ रुपए का लॉस हुआ। यह था फर्स्ट अफगान वॉर। चीजें चेंज होती हैं, बदलती हैं। अफगानिस्तान अभी भी इंडिपेंडेंट था, जो कि ब्रिटिश को बार-बार खटक रहा था। उसी समय भारत में एक चेंज हुआ। जॉन लॉरेंस जो थे, लॉर्ड जॉन लॉरेंस 1864 से 1869 तक बने भारत के गवर्नर जनरल। जॉन लॉरेंस जो हैं, इनकी पॉलिसी को कहा जाता है मास्टरली इनएक्टिविटी। मास्टरली इनएक्टिविटी को आम शब्दों में, मेरे शब्दों में समझना हो तो बस इतना समझो कि आप भाई साहब किसी को खूब बोल रहे हो, खूब बोल रहे हो, खूब बोल रहे हो, वो कुछ एक्ट ही नहीं कर रहा, तटस्थ, न्यूट्रल, इनएक्टिव, मानो जान ही नहीं है। सब तुमने कह दिया उसको, वो तुम्हारे तरफ रिएक्ट ही नहीं कर रहा है। ये वो है जिनने क्या बोला कि भाई साहब हमने फर्स्ट अफगान वॉर देखा है, हमारी सेवा बहुत हुई थी। लोग इनसे आके बोलते थे कान में से, नहीं हमारे भगवान भोले के सामने, ठीक है, नंदी जी होते हैं, नंदी जी के कान में बोलो तो भगवान तक आवाज पहुंच जाती है। इसके अगर कान में कोई धीरे से बोलता था अफगानिस्तान में अटैक करें क्या, ये ऐसे हो जाता, डिप्रेशन में चला जाता था, मार गर्दन गर्दन खिंच जाती थी, बोला नहीं कोई ऐसी बात नहीं करेगा, ठीक है, बिल्कुल इनएक्टिव रहना अपने को, किसी से बात नहीं करनी है, ठीक है। हाँ आगे देखेंगे कैसे, उसके आ-, उसके आगे, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्लियर है, जो हम कनेक्ट करेंगे जी। तो आइए देखिए इसमें हुआ क्या। It was a reaction to the disaster. ये ऐसा आखिर ये क्यों था, देख रहे हो, देख रहे हो भाई साहब, देख रहे हो इनको, ये ऐसे इसीलिए सदमा था इनको, सदमा, इनको कोई कहानी सुनाता था अफगानिस्तान की, ये थर-थर कांपने लगते थे। डिजास्टर का रिएक्शन था फर्स्ट अफगान वॉर का।
An outcome of the practical common sense and an intimate knowledge of the frontier problem and Afghan passion for independence. मतलब इनको चार चीजें पता थी। कौन सी चीजें? पहली, ये अफगानिस्तान में जो डिजास्टर हुआ था उसको जानते थे। दूसरा, इनको एक प्रैक्टिकल कॉमन सेंस था कि क्या सही है क्या गलत है। थर्ड, इनको नॉलेज भी था कि फ्रंटियर में प्रॉब्लम है, हमें ये भी सही करना है। और चौथा, ये भी जानते थे कि Afghan was, Afghanis was very passionate about the independence, वो अपनी आजादी के लिए काफी पैशनेट है। What to do next? John Lawrence से लोगों ने बोला क्या किया जाए, अफगानिस्तान चला जाए? बोला अरे पागल, अरे चुप रहो यार, बगल वाला सुन लेगा तो अटैक हो जाएगा, चुप, कोई नहीं जाएगा, ठीक है। अब क्या हुआ, Lawrence policy rested with the fulfilment of two condition. Lawrence ने बस दो चीजों पे ध्यान दिया पूरी अपनी पॉलिसी के टाइम में। कौन सी दो चीजें? पहली चीज ये बोली कि peace at the frontier was not disturb. हम दो कंडीशन में चलेंगे अफगानिस्तान, अगर कहीं फ्रंटियर में पीस डिस्टर्ब हुआ, हमें कुछ ऐसा पता चला कि ये रशियन के साथ में गए, या हमें कुछ पता चला वहां पे विद्रोह हो गया है, उससे हमें नुकसान हो सकता है, तो हम चलेंगे। दूसरी कंडीशन, दूसरी कंडीशन ये है कि जो वहां पे सिविल वॉर चल रहा था, एक्चुअल में हुआ क्या, दोस्त मोहम्मद अठारह में डेथ हो गई। अब जब दोस्त मोहम्मद की डेथ हो गई तो फिर वहां पे आपको मालूम है ट्राइबल सोसाइटी है, ये आपस में लड़ने लगे। जब लड़ने लगे तो इनसे लोगों ने बोला चचा चले, बोले रुक जाओ अभी कोई नहीं चलेगा, ठीक है, अभी कोई नहीं चलेगा, ठीक है, अभी हम लोग को नहीं जाना है, बस दो चीजें देखनी है। बोले कौन सी? बोले अगर ये दो चीजें अगर कहीं गलत होती हैं तो हम चलेंगे। तो उन्होंने दो चीजें बताई, बोला ये कि अगर पीस डिस्टर्ब हुआ फ्रंटियर पे तो चलेंगे, मतलब कहीं हमारे इलाके में भी ये आए, और अगर कोई कैंडिडेट सिविल वॉर में, क्योंकि आपस में लड़ने दो, और अगर ये कहीं फॉरेन हेल्प के लिए गए, अगर इन्होंने रसिया को ऐसे देखा और फ्रांस को देखा तो इनको घेर लेंगे, तब तो मैं नहीं रुकूंगा, मेरे अंदर भी पावर है। लेकिन ये दोनों चीजें हुई नहीं, तो इसीलिए इनको बोला जाता है मास्टरली इनएक्टिविटी, बिल्कुल शांत। इनको मालूम था, ठीक है, कि अगर हम अफगानिस्तान के तो क्या पता हम आए कि ना आए, ठीक है जी हाँ। And as Sher Ali establish himself on the throne, Lawrence tried to cultivate friendship with him. और अगला शासक बना सबको हराकर शेर अली। शेर अली बन गया तो लॉरेंस ने दूत भेजा, दोस्ती वोस्ती के पैगाम भेजे। शेर अली सीरियस ही नहीं लेता था, कहता था कौन है लॉरेंस भाई, हु इज द लॉरेंस. जैसे दलाई लामा, दलाई लामा के पास में लेटर भेजा ब्रिटिश ने, तो दलाई लामा ने बिना पढ़े भेज दिया। कितनी बड़ी बेइज्जती है यार, ठीक है, उसी का तो बदला लिया था कर्जन ने, लेटर भेजा और तुमने बिना पढ़े ही भेज दिया, वो भी कर्जन की चिट्ठी, कर्जन।
जिस जो बचपन से पढ़ ही रहा है केवल विद्रोह, विद्रोह के बारे में, विध्वंस के बारे में, चाहे कैम्ब्रिज में हो, वो बचपन से यही पढ़ रहा है। आपने उसका लेटर नहीं पढ़ा तो वहां पे झेलना पड़ा, यहां इनको सीरियस नहीं लिया गया, आगे चल के चेंज होगा। इसी बीच में आगे लॉर्ड लिटन, वो मास्टरली इनएक्टिव था, ये मास्टरली एक्टिव थे। समझ रहे हो, कनेक्ट कर पा रहे हो? ये मास्टरली एक्टिव थे, ये कहते थे अगर कुछ भी नहीं हुआ तो भी अटैक कर देंगे, तुम तो बस बहाना ढूंढो कब अटैक करना है। ये इतने एक्टिव थे, इनका नाम था लॉर्ड लिटन, ये बर्बाद कर गए थे। ठीक है, कैसे हो मैं बताता हूं आपको। ठीक है, हाँ एक सेकेंड, एक सेकेंड, चलो बहुत बढ़िया बेटा, क्लियर। क्यों ब्लॉक तो हो गया ना, चला तो गया। हाँ अभी तो ब्लॉक किया है, बार बार परेशान किया तो हमेशा के लिए खत्म कर देंगे, समझ रहे हो? मेरा ध्यान क्या पढ़ाने चला जाता है तो मतलब मेरे को, मैं बेटा मैं मास्टरली एक्टिवेट हूँ इन मामलों में, ठीक है। सेवा कर दी जाएगी आपके बिना कुछ, ठीक है, समाधान के दो मिनट के अंदर आ जाओ। पॉलिसी ऑफ प्राउड रिजर्व, देख रहे हो, प्राउड रिजर्व, गर्वान्वित ब्रिटिश साम्राज्य, फलाना धमाका, मतलब एक अलग थिंकिंग के साथ में, ठीक है। हाँ देखेंगे, Lytton a nominee of the conservative government under Benjamin Disraeli. Benjamin Disraeli के अंडर में लिटन जो थे कंजर्वेटिव गवर्नमेंट से थे and became the viceroy of India in 1876। 1876 में ये वाइसरॉय बनता है। He started a new foreign policy of proud reserve, ठीक है। हाँ इसकी पॉलिसी थी प्राउड रिजर्व, मतलब इसका मतलब यह था कि having scientific frontiers and safeguarding spheres of influence, मतलब हम उन सीमाओं को ढूंढें जिनसे हमें कुछ फायदा भी हो और जो हमारे खिलाफ ना हो, और इससे हम अपने आसपास के क्षेत्रों में, अपने क्षेत्रों को, अपने क्षेत्रों में उनके प्रभाव से सेव कर सकें। बोले हाँ यार ये तो बहुत अच्छी बात है, तो ये कैसे करेंगे? तो देखो क्या बोलता है लिटन, कहता है the relation with Afghanistan could no longer be left ambiguous. बोलता है कि अब अफगानिस्तान के साथ में संबंध जो है ना अस्पष्ट नहीं होने चाहिए, स्पष्ट कर लो, या तो भाई तुम हमारे दोस्त हो या तो तुम हमारे दुश्मन हो। इस समय ब्रिटिश के हालात एक तरफा मोहब्बत की थी, समझ रहे हो? यस, ब्रिटिश वाज लाइक एक तरफा मोहब्बत। अफगानिस्तान से पूछते थे, लगता था, सब कहते थे अरे नहीं तुम्हारा दोस्त है यार, हाँ तुम्हारा ही है अफगानिस्तान। <laughs> वहां किसी को नहीं, सब कुछ चार लोगों से मिल रहा है, वो पर्सिया से भी दोस्ती कर रहा है, वो रसिया से भी कर रहा है, ठीक है, वो सबसे दोस्ती कर रहा है। यहाँ ब्रिटिश मंद मंद मुस्कुरा रहा है, ठीक है। हाँ, ब्रिटिश क्या कह रहा है, क्लियर है? ब्रिटिश क्या कह रहा है, कहने हमारे हैं, कुछ लोग चढ़ा भी दिए तुम्हारे हैं, अभी श्योर नहीं है। लिटन आया, कहा ना हमारे हैं ना तुम्हारे हैं, अभी अभी क्लियर करो, पक्का बताओ, तुम बस बोल दो अब, तुम समझ रहे हो, मुन्ना भैया बन गए, गए बोल दिए, बोले जो तुमको बोलना अभी बोलो, या तो तुम मेरे हो या तुम मेरे, या फिर तुम किसी के नहीं हो, आज तुम बताओ, आज सही कर देंगे भैया। यही हुआ, ठीक है। इनने पूछा या तो तुम मेरे हो या तो मेरे नहीं हो, या तो आज तुमको सही कर देंगे, ठीक है, या किसी के नहीं रहने देंगे। तो भाई ये जो पॉलिसी थी ना, इसी को हम कहते हैं प्राउड रिजर्व। एक तरफा <laughs> में जो बच्चे होते कहते नहीं है, या तो तुम मेरे या किसी के नहीं, ये इस प्रकार का इंसान, देख रहे हो, आंखें भी देख रहे हो जी, इन्हीं आंखों से इन्होंने अफगानिस्तान की तरफ प्राउड रिजर्व की पॉलिसी एक्टिवेट की थी। हाँ <laughs> चलिए, सेकेंड anglo afghan war, ठीक है, 1870 से 80। अब क्या हुआ, लिटन ने कोशिश की कि अब रिलेशन स्पष्ट हो जाए, ठीक है, एक तरफा मोहब्बत वाली बात जो थी वो दो तरफा हो जाए, कुछ तो ऐसा हो। बोले ठीक है, एक काम करते हैं, जल्दी से लाइक करो तो फिर आगे, आगे स्टोरी बढ़ाऊं, वरना पीपीटी पढ़ के निकल जाऊंगा। लाइक करो session. Lytton made an offer of favourable treaty to Sher Ali. Lytton ने शेर अली के साथ में एक फेवरेबल ट्रीटी की, but the Amir wanted friendship with the both his powerful neighbours Russia and British India while keeping both of them at an arm's length. Lytton ने एक फेवरेबल ट्रीटी दी शेर अली के साथ में। शेर अली ने बोला, बोला नहीं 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 नहीं, हम इनके भी हैं, हम इनके भी हैं, और हम दोनों के बीच में दूरी बना के रखना चाहते हैं, एक एक हाथ का गैप, मेरे इधर रसिया, मेरे इधर ब्रिटिश, और मैं इंडिपेंडेंस में आज का हूं और मुझे चाहिए आजादी। शेर अली ने बोला तुम दोनों मेरे साथ, लेकिन दोनों दूर रहो, मैं इंडिपेंडेंट रहना भाई पसंद करूंगा और मुझे मेरे नीतियों में तुम हस्तक्षेप मत करो। आओ खाना सबको खिलाएंगे, बढ़िया खिलाएंगे, लेग पीस खिलाएंगे, लेकिन जबरदस्त खाना खाना, लेकिन कभी भी कोई ऐसी नीति मत लेके आना कि जिससे मैं नाराज हो जाऊं। बोले ठीक है, ये भी मंजूर था। फिर क्या हुआ कि रसिया के एक राजदूत को इन्होंने अपने यहां रहने दिया। तो लिटन ने सोचा कि बराबर लेके चल रहा है तो हम भी अपना राजदूत भेजे। तो लिटन ने अपना राजदूत भेज दिया अफगानिस्तान, ताकि रिलेशन स्पष्ट हो कि आप किसके साइड हो। जब राजदूत गया तो शेर अली ने राजदूत की खूब सेवा की, वो सारी नीतियां तोड़ दी, खूब धोया। राजदूत आए, बोले रोते रोते, बोले पापा बहुत मारा। पापा कौन? लिटन, बहुत मारा, बहुत मारा। कह रहा हम तुमको एक्सेप्ट ही नहीं करेंगे, कैसे तुम चले आप मुंह उठा के। अब लिटन को लगा कि भाई Sher Ali refuse to keep the British envoy in Kabul, earlier granted similar concession to Russia. पहले रशियंस के साथ में ये थी पॉलिसी और तुमने मेरे बंदे को मना कर दिया, मेरे एनवॉय को मना कर दिया। लिटन बिल्कुल खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे वाले हालात थे। अब तो अफगानिस्तान को मजा चिखाई देना है, लेकिन अभी कुछ कर नहीं सकते थे क्योंकि रशियन इन्वॉय उनके यहां पे था, मतलब रसिया के साथ इनकी फ्रेंडशिप थी। अगर अटैक होगा तो रसिया के साथ में फिर से एक विरोध होगा, इसलिए रुका हुआ था। अचानक क्या हुआ, शेर अली ने रसिया जो इन्वॉय, रशियन इन्वॉय था उसको वापस भेज दिया। लोग बोलते हैं कि ब्रिटिश ने यूरोप में ही ऐसी कुछ पॉलिसी बनाई कि वो रसिया ने अपने इन्वॉय को वापस बुला लिया। जैसे वापस बुलाया, लिटन पूरी सेना लेके गया, बोला आओ तुम आओ, आओ आओ तुम्हारी सेवा करते हैं, ठीक है, आओ तुम्हारी सेवा करते हैं, आओ अभी दस मिनट में सही कर देंगे तुमको, आओ। शेर अली बोला हम तो जा रहे हैं, हम निकल लेते हैं, कहीं गुफा उफा में निकला तहखाने में गायब। शेर अली गायब हो गया। लिट्टन पहुंचा पूरी सेना लेके, वो भी था जिसको शेर अली ने सेवा की, तो भी बोला पापा चलो हम भी आगे चलते हैं। बोला कहाँ है शेर अली? कोई नहीं मिला। लिट्टन पूरी आर्मी के साथ में। अब वहां पे शेर अली जब भाग गया तो ट्रीटी ऑफ गंडमक हुई। ये ट्रीटी याकूब खान के साथ हुई। याकूब, याकूब खान शेर अली का सबसे बड़ा बेटा था। पकड़ा इसको, बोला इधर बताओ तुम्हारा गर्दन काट देंगे, पिताजी तुम्हारे कहाँ है, कहाँ गए तुम्हारे अब्बा? तो बोले अब्बा तो गए, अब्बा गए निकल लियो तहखाने से। जो है हमें बोलो हम सब पे साइन कर देंगे, हम तुमको ना भी नहीं बोलेंगे, हम तो कह रहे कुछ मत करो, हमको दिल्ली ले चलो, कलकत्ता बैठा लो, वहां भी चलेंगे, लेकिन भैया जो करना हो कर लो, हमारे पिताजी तो गए हमको फंसा के, पूरा परिवार हमारा यहाँ है। तो ब्रिटिश भी हमेशा बहुत रहते, हर चीज अपने अंडर में नहीं लेना चाहते थे प्रत्यक्ष रूप से। इन्होंने बोला ठीक है हम तुम्हारे साथ संधि करेंगे, तुम हो आज से यहाँ के रूलर। लिट्टन ने पूरी की पूरी अफगानिस्तान की परिभाषा बदल दी। देख रहे हैं पलक झपकते जी। देखिए इस ट्रीटी के तीन पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट है। पहला पॉइंट, दी आमिर कंडक्ट, ये ट्रीटी हुई थी मई 1879 में। The Amir conduct his foreign policy with the advice of government of India. ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के एडवाइस पे आमिर जो है वो फॉरेन पॉलिसी कंडक्ट करेगा। ठीक है, सेकेंड, मतलब आमिर मतलब वही याकूब। याकूब अगर कुछ भी करेगा तो सबसे पहले किससे पूछेगा? ब्रिटिश, मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, मतलब उस समय ब्रिटिश गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ठीक है। अब परमानेंट ब्रिटिश रेजिडेंट भी स्टेशन एट काबुल, और काबुल में एक ब्रिटिश रेजिडेंट परमानेंट स्टैब्लिश किया जाएगा। अच्छा, ये भी अपनी जान लेके बैठते थे कि रात को सोते थे ना तो इनको लगता था कहीं गर्दन तो नहीं काट दी जाएगी हमारी, खतरनाक इलाका तो कुछ भी हो सकता था। रेजिडेंट ज्यादा पैसे पे भेजे जाते थे, सैलरी बढ़ा के, कोई जाने को नहीं तैयार था, मालूम है। या ये कब सनक जाए अफगानिस्तान वाले, कोई भरोसा है? ठीक है जी। देखो, the government of India give Amir all support against the foreign aggression and an annual subsidy. देखो, इनके खिलाफ में अगर कोई विदेशी अटैक हुआ तो हम आपकी रक्षा करेंगे और हम आपको साल में कुछ सब्सिडी भी देंगे। आज याकूब बोला, अरे वाह पापा, हाँ, अब्बा भाग गया, बहुत अच्छा हुआ, हम तो भैया अमीर भी बन गए, इतने मजे भी आ रहे, अब तो कुछ करना ही नहीं है। इस तरीके से लिट्टन के समय में अफगानिस्तान के साथ में भारत के रिलेशन, उस समय ब्रिटिश इंडिया के रिलेशन ने एक अजीब सा मोड़ लिया। लेकिन कशिश अभी बाकी है, क्योंकि अभी पूरी तरीके से मामला खत्म हुआ नहीं है। देखिए, but soon Yaqub had abdicate under popular pressure. ठीक है जी हाँ, अगर आपने अफगानिस्तान में वहां के ट्राइब का सपोर्ट नहीं लिया तो आप कभी रूलर वहां बन ही नहीं सकते। इनको निकलना पड़ा, छोड़ना पड़ा राजगद्दी। जैसे इन्होंने राजगद्दी, राजगद्दी छोड़ी तो ब्रिटिश का आदमी फिर गया, तो ब्रिटिश के हाथ में फिर कटोरा आ गया। अब फिर कटोरा आ गया, फिर इनको काबुल कैप्चर करना, फिर कांधार कैप्चर करना। इनके साथ यही होता था, ये जिसको बैठा के आते थे ट्राइब्स वहां से हटा देते थे, ब्रिटिश फिर सेना लेके आते थे, अरे यार अब क्या करें, फिर हाथ में कटोरा ही रह गया। फिर चलो, फिर ये आते थे, फिर कांधार काबुल कब्जा किया। Abdul Rahman became the new Amir, Abdul Rahman नए आमिर बने। Lytton chalked out a plan for the dismemberment of Afghanistan. Lytton ने बोला कि मैं ये पूरा अफगानिस्तान जो है इसके कई टुकड़े करके, क्योंकि बार बार ऐसी होगा, बार बार कोई काबुल से हटा दिया जाएगा, हमारे हाथ में कटोरा आएगा, तो इसको बांट लो और इतना एरिया अपने अंडर में ले लो और इसे बफर बना दो। ये समझ पा रहे हो आप क्या मैं कह रहा हूं? जी हाँ, इतना एरिया अपने अंडर में लो, इसको बफर बना दो, ठीक है। लेकिन बेचारे लिट्टन चले गए, प्लान कुछ नहीं सक्सेसफुल हो पाया। तो जो सोचा वो हो नहीं पाया, क्योंकि अगर हो जाता तो शायद आगे ये प्रॉब्लम नहीं आती, लेकिन नहीं हो पाया। इसीलिए देखो अभी हमने पाकिस्तान को भी बहुत अच्छा गिफ्ट दिया है, मालूम है, डूरंड लाइन। <laughs> ये आपस में लड़ते रहते हैं। <laughs> याद है आपको क्रिकेट मैच जब पाकिस्तान जीता था अफगानिस्तान से, सीट उखाड़ उखाड़ के मारा था अफगानिस्तान वालों ने पाकिस्तान को स्टेडियम की, याद है आपको दुबई में मैच था, सीट उखाड़ उखाड़ के मारा था। इतनी दुश्मनी है बॉर्डर इलाके में बहुत ज्यादा है, वो दुश्मनी कौन कर गया? ये, ये ब्रिटिश, इनने सब जगह आग लगाई है, इंडिया पाकिस्तान, इंडिया बांग्लादेश, ठीक है, मतलब इंडिया पाकिस्तान ले लो, पाकिस्तान अफगानिस्तान ले लो, सब जगह लाइन खींचा है। बस तुम लड़ो, हम तो मजे लेंगे बैठ के। आज ये हालात कर दिए, ठीक है जी। देखेंगे यहाँ पे रिपन आए। भाई देखो, मुझे आज तक पूरे इतिहास में एक ही आदमी बहुत सही लगता है, ना मुझे विलियम बेंटिक उतने पसंद है, चाहे जो कह लो, कोई नहीं पसंद है। माय फेवरेट पर्सन, मतलब एक ऐसा व्यक्ति है अगर, ठीक है, जिसके समय शायद मैं ब्रिटिश सरकार को ना कोसता हूँ। क्लियर है? हम्म जी। हुआ क्या, रिपन के सामने बात आई तो रिपन ने बोला देखो मैं ना इस पूरे प्लान को अब त्यागना चाहता हूँ और मैं अफगानिस्तान को बस एक बफर स्टेट बनाना चाहता हूँ और कुछ नहीं, ठीक है। तो रिपन ने ये प्लान तोड़ दिया जो लिटन का था कि अफगानिस्तान के कई टुकड़े करो, उन्होंने बोला बस उसे बफर रहने दो, जब मुसीबत आएगी तो देख लेंगे। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर 1914 एंड हुआ, रशियन रेवोल्यूशन 1917 खत्म हुआ, अफगानिस्तान डिमांड करने लगा पूरा इंडिपेंडेंस कि भाई हमें पूरी तरीके से इंडिपेंडेंट कर दो, अब तुम्हारा कोई रेजिडेंट नहीं, कुछ नहीं। हबीबुल्ला ने अब्दुल रहमान को, ठीक है, का के सक्सेसर हुए 1901 में। He was killed in 1919, clear है। And the new ruler Amanul, Amanullah, Amanullah नए रूलर हुए। इन्होंने ओपन वॉर ब्रिटिश के खिलाफ किया। एक 1921 में शांति बनाई गई, ठीक है, when Afghanistan recovered independence in the foreign affairs, और पीस केम इन 1921, और अफगानिस्तान के साथ में इनकी एक बात होती है और इस प्रकार से इनके बीच में आ जाता है कि भाई हम अपने फॉरेन अफेयर्स में पूरी तरीके से क्या है, स्वतंत्र हैं। इस प्रकार से 1921 से अफगानिस्तान जो था वो पूरी तरीके से स्वतंत्र हो गया था, ठीक है, अपनी विदेशी नीति मामले में बस इसी पे कब्जा था। केवल रेजिडेंट ने विदेशी मामले पे ही हस्तक्षेप करता था, जो कि 1921 में अफगानिस्तान पूरी तरीके से फ्री हो गया। अब जब फ्री हो गया तो बीच में लाइन तो खींचनी जरूरी है, क्योंकि दुश्मनी तो दोनों के बीच में होगी, तो कौन सी लाइन, किसका क्या एरिया होगा, कोई पर्टिकुलर एरिया भी नहीं था, उसके लिए डूरंड लाइन खींची गई, ठीक है। हाँ देखेंगे, हाँ रिपन लेबर पार्टी से, वो कंजर्वेटिव से, हम्म बहुत टाइप है वहाँ पे, एक नहीं है, बहुत टाइप है। देखेंगे British India and the North West Frontier, the conquest of Sindh, annexation of Punjab. इन्होंने सिंध जी को मिला लिया, पंजाब को मिला लिया ब्रिटिश ने। British boundaries beyond the Indus brought them contact with the Baloch and Pathan, Pathan tribes. और ब्रिटिश बाउंड्री जो थी वो बलूच और पठान के बिल्कुल करीब पहुँच गई, ठीक है। Who were mostly independent, but the Amir of Afghanistan claimed nominal suzerainty over them. और अफगानिस्तान के जो अमीर थे वो नाम मात्र की एक सुजरेनिटी रखते थे कि बलूच और पठान हमारे अंडर में है, ठीक है। During 1891-92 British occupation of Hunza Nagar, ठीक है बेटा, ये हुंजा नगर गिलगिट वैली में है। अगर आप इंडिया का मैप देखो, ये पाकिस्तान ऑक्यूपाइड वगैरह कुछ नहीं, हमारा ही क्षेत्र है, ठीक है ना, कुछ ऐसा मत बोला करो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड वगैरह, ठीक है। ये आप अगर मैप, मैप देखो तो यहाँ पे है, ठीक है, हुंजा नगर, ठीक है, गिलगिट वैली में। Which were passes commanding communication with the Chitral. Chitral क्या है बेटा? चित्राल आपके खैबर पास में एक स्पेस, एक कम्युनिटी, मतलब क्या कह सकते हैं उसको, पास है, ठीक है। वहां पे अब्दुल रहमान जो थे उनको एक अलार्म हुआ, अमीर थे अफगानिस्तान के, कि ब्रिटिश हमारे करीब आ गया है। अब जब ब्रिटिश करीब आ गया तो इन लोगों ने बोला यार हम लोग ना हमेशा लड़ेंगे, हम अपने बीच में बाउंड्री डिसाइड कर लें। तो एक, एक कॉम्प्रोमाइज हुआ इनके बीच में, एक बाउंड्री डिसाइड की गई, उस बाउंड्री लाइन को नाम दिया गया डूरंड लाइन। ये अफगानिस्तान और ब्रिटिश टेरिटरी के बीच में, ब्रिटिश, अ, टेरिटरी के बीच में एक लाइन आई। आमिर को कुछ डिस्ट्रिक्ट भी मिले और कुछ एक्स्ट्रा सब्सिडी भी मिली, बोला तुमको इसका पैसा भी मिलेगा और ये डिस्ट्रिक्ट भी मिलेगा, तुम काम करो, ठीक है। बट ये जो डूरंड एग्रीमेंट था 1893 failed to keep peace and soon there were tribal uprising, ठीक है। इसकी वजह से ये दोनों आपस में पीसफुल रहे, ये हो नहीं पाया, वहां पे ट्राइबल अपराइजिंग हो गया, मतलब वहां पे विद्रोह हो गया। क्यों? क्योंकि अभी भी इनकी विदेश नीति स्वतंत्र नहीं है जो 1921 में होगी। क्लियर है, 1921 में होगी। फिर आगे लॉर्ड कर्जन आए, ठीक है। लॉर्ड कर्जन के टाइम में क्या था मैं आपको बता दूं, लॉर्ड कर्जन 1899 और 1905 के बीच में थे, ठीक है। इनकी पॉलिसी को हम कहते हैं अफगानिस्तान के लिए विड्रॉल एंड कंसंट्रेशन पॉलिसी। इन्होंने वहां के ट्राइबल्स को इंकरेज किया कि भाई तुम इंकरेज करता हूं मैं, तुमको आगे बढ़ाता हूं, तुम पीस स्टेबल करो। He created North West Frontier Province, याद है बेटा नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस, जिसमें आगे आपको बहुत फेमस पर्सनालिटी मिलेंगे, खान अब्दुल गफ्फार खान, ठीक है जी, खान अब्दुल गफ्फार खान द फ्रंटियर गांधी। इन्होंने उन सभी इलाकों को मिलाकर जो पठान बलूच के पठानों के अंडर में थे, जो अफगानिस्तान की बाउंड्री से टच होते थे, उनको बना दिया इन्होंने नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर प्रोविंस। और उसको डायरेक्ट मिला दिया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में। इससे पहले ये जो इलाका था ये लेफ्टिनेंट गवर्नर ऑफ पंजाब के अंडर में आता था, लेकिन नहीं, इन्होंने बोला कि वहां से अपनी सेना को विड्रॉ किया, ट्राइब्स को इंकरेज किया, ठीक है, और कंसंट्रेशन के लिए उस इलाके को अपनी डायरेक्ट पकड़ में रख लिया। ब्रिटिश गवर्नमेंट के अंडर में नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर प्रोविंस आ गया। Overall Curzon policy resulted in a peaceful North West Frontier. इसने नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर में पीसफुल रिलेशन डेवलप किया। The peaceful condition continued thereafter with the occasional tribal uprising. कभी-कभी ट्राइब अपराइजिंग होते थे, लेकिन हमेशा नॉर्मल मामला शांति रहा। जनवरी 1932 का समय आया, It was announce that कि नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर प्रोविंस जो है, क्लियर है, वो गवर्नर का प्रोविंस होगा। 1932 में इन्होंने इसको गवर्नर का प्रोविंस बनाया और जब भारत आजाद हुआ और पाकिस्तान अलग हुआ तो ये north western frontier province Pakistan के साथ में मिल जाता है। खान अब्दुल गफ्फार खान को बहुत बुरा लगा था कि हमारे इतने आंदोलन का मतलब क्या निकला, अगर मुझे पाकिस्तान के साथ जाना ही था। ये आपने देखा होगा और आगे मैं कनेक्ट करूंगा, ठीक है। हम्म, आ गया समझ में, क्लियर हुआ पूरी कहानी? तो पीडीएफ अभी मैं आपको सेंड करता हूं, ठीक है, इसकी पीडीएफ मैं आपको सेंड करता हूं तो आपको मालूम होगा ये सबसे बड़ा ग्रेवयार्ड बना। तो मैं अफगानिस्तान, क्लियर है, कई लड़ाई कई युद्ध हुए, लेकिन ये हमेशा स्वतंत्र रहा। DEEPAK1 UPSC सर्च करो, ठीक है जी, यहीं पे आपको मैं पीडीएफ सर्च देता हूं, क्लियर है जी। हाँ, हाँ, मैं आपको पीडीएफ यहीं पे सेंड करता हूं, ठीक है, अभी आप यहां से डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, तो लाइक करो session को, जो जो नहीं लाइक किया है, ठीक है ना, देख रहे हो फिर हालात क्या होंगे, मुझसे मत बोलना फिर। भूटान <laughs> भूटान वाले लेक्चर का पीडीएफ मैं दे देता हूं। और क्या चाहिए? बस भूटान का दे देंगे भाई, दे देंगे। इकोनॉमी का कल आपको मालूम है मैराथन है शाम को 5 बजे, तैयार रहिएगा, जबरदस्त मैराथन है, फिस्कल पॉलिसी वाला चैप्टर पढ़ाएंगे, पूरा क्लियर होगा, और उसके आगे इन्फ्लेशन का भी चैप्टर होगा, और जितने भी हो जाएंगे कल देखते हैं, मिनिमम 3 घंटे, मैक्सिमम 5 घंटे कल का session चलेगा, ठीक है, यस ओके, तो सी you, uh, tomorrow. चलिए बहुत अच्छी बात है, कल मिलते हैं शाम को 5 बजे, ठीक। इंडियन सोसाइटी का जिसको टेस्ट देना होगा सुबह 9 बजे रेडी रहेगा, इंडियन सोसाइटी का मेंस लेवल का टेस्ट है। हाँ दे देता हूं मैं दोनों लेक्चर का पीडीएफ, ठीक है। चलो bye bye, take care, have a good day, जय हिंद।